4 चरण धरती चले, 4 चले अधबीच, तीन प्राणी जात हैं, नेत्र हैं उन्नीस। जय सिया राम मित्रों, आप सभी लोगों का स्वागत है Adarsh Dharam Sanatan Dharma यूट्यूब चैनल के प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में। आज का प्रश्न लिया है हमने श्रीमान राम गणेश मीना जी का। मीना जी, आपने कोशिश तो बहुत अच्छी की, अब आपकी पहेली में थोड़ा सुधार करके इसको प्रसंग से जोड़ते हैं, आप आनंद लीजिए। तो क्या हुआ कि एक बार शिवजी परिवार के साथ बैठे हुए थे। अचानक टेलीपैथी होती है, जैसे हम लोग टेलीफोन पे, मोबाइल पे बात करते हैं, इसी तरह से भगवान भगवान आपस में उनकी भी बात होती है। भगवान कृष्ण ने धीरे से कहा कि शिव जी मिलना है आपसे। तो शिव जी ने उनकी बात सुनी और प्रोग्राम बना लिया कि चल के मिल के आते हैं। अब पिछली बार जब शिव जी गए थे तो माता पार्वती भी साथ में गई थी, किंतु जब वो गई थी तो माता रुक्मणी ने उनसे कहा था कि भाई अगली बार जब आना ना तो बच्चों को भी जरूर लाना। जैसा कि आम महिलाएं कहती हैं कि भाई बच्चे नहीं लाए, आप लोग अकेले आ गए। वैसे ही शिव जी से बोली कि भाई अगली बार जब भी आना तो बच्चे जरूर लाना। भाई वादा कर चुकी थी कि अगली बार आएंगे तो बच्चे लाएंगे, इसलिए दोनों बच्चों को आदेश हुआ कि चलो कान्हा जी के पास चलना है द्वारका, वहां थोड़े दिन का आनंद लेके आते हैं। अब क्या हुआ कि कुमार कार्तिकेय बोलते हैं कि माता मैं तो तैयार हूं, किंतु द्वारका के लिए मेरा मोर जाने को तैयार नहीं। अब भाई गणेश जी बोले कि भाई हमारा तो वाहन वैसे ही चूहा है, वो यहां से द्वारका कहाँ, हिमालय कहाँ द्वारका, उसके बस का नहीं है, अब आप और कुछ साधन देख लो। तो शेर पहले बोल पड़ा कि भाई मैं नहीं जाता, कृष्ण जी का जो एक पोता है अनिरुद्ध, वो तो मार मार के मेरी उसने पिछली बार बहुत हालत खराब कर दी थी, मैं तो किसी कीमत पे नहीं जाऊंगा।
नंदी बाबा जो है वो पहले ही खाना पीना छोड़ दिया और बोले कि मैं नहीं जाता, वहां बलराम जी ने मुझे अपने बैल के साथ खेत में <laughs> जोत दिया था और मार मार के चाबुक मेरी हालत खराब कर दी, मैं नहीं जाता। शिव जी बोले कोई नहीं, पैदल चलेंगे। आगे योग द्वारा मंत्रों की नाव बनाकर पूरी स्पीड से चलेंगे, चिंता ना करो। बड़ा सुंदर प्रसंग है, आगे कुछ टूटी फूटी कविता में सुनिएगा। तो शक्ति बिन ना शिव कछु, रुकुमणि बिना न श्याम, परम ब्रह्म के अंश दो, स्वयं ब्रह्म श्री श्याम। परम ब्रह्म के अंश दो, स्वयं ब्रह्म श्री श्याम। शिव ही कृष्ण, कृष्ण ही शिव है, ये संदेश बताना था। शिव जी को कृष्ण से मिलना था, ना कोई यहाँ बहाना था, ना कोई यहाँ बहाना था। शिव जी जा रहे कृष्ण से मिलने, यह भनक लगी जब माता को। बालक गणेश को लगा दिया, जा करो बाल हट भ्राता दो। बालक गणेश को लगा दिया, जा करो बाल हट भ्राता दो। शिव जी बोले देखो बच्चों, अब इतने तुम नादान नहीं, अब इतने तुम नादान नहीं। माता तो तुम्हारी संग में है, फिर भी हठ करना ठीक नहीं, फिर भी हठ करना ठीक नहीं। माँ का वाहन चला गया। शिवजी बहाने मार रहे हैं कि ले ना जाना पड़े। माँ का वाहन चला गया, थी बालक से मार मिली उसको। नंदी ने खाना पानी छोड़ा, ना जाना पड़े द्वारका को। नंदी ने खाना पानी छोड़ा, ना जाना पड़े द्वारका को। माता बोली तुनक कर, सुन लो हे भरतार। बच्चे क्या इकले मेरे, तुम ना साझेदार। बच्चे क्या इकले मेरे, तुम ना साझेदार।
तुम ना साझेदार देव क्या, ये सारी मेरी ही ड्यूटी है, सारी मेरी ही ड्यूटी है। तुम बैठे यहाँ घोटते भंग, वो भंग तुम्हारी बूटी है, बस भंग तुम्हारी बूटी है। बच्चे घर बोल रहे हैं तो अब दोनों अवश्य ही जाएंगे, वाहन कोई मिले ना मिले हम सभी द्वारका जाएंगे। वाहन कोई मिले ना मिले हम सभी द्वारका जाएंगे। अब देखो माता पार्वती भगवान शिव को क्या क्या ताने देखकर सुना रही हैं। अब बता रही कि इतने सारे बच्चे उनके, फिर आनंद संयुक्त उनका देखो, तुम जिनके पास जा रहे हो थोड़ा तो सहूर उनसे सीखो, थोड़ा तो सहूर उनसे सीखो। उनके घर पर पटरानी आठ, वहीं और सैकड़ों रानी है। पुत्रों पौत्रों से घर भरे पड़े, अनगिनत न कोई निशानी है। पुत्रों पौत्रों से घर भरे पड़े, अनगिनत न कोई निशानी है। फिर भी पास समय उनके, वो सभी जगह को आते हैं, वो सभी जगह को आते हैं। जो भी याद करे उनकी सर्वदा पहुँच प्रभु जाते हैं, सर्वदा पहुँच प्रभु जाते हैं। माता कहती हैं कि रोज रोज के ये आप भांग घोटते रहते हो दिन भर, हमारी आपकी ये रोज की खींचातानी, इसका मेटने का एक ही काम है कि आप भी कोई काम करो। भगवान कृष्ण जो सबके त्रिभुवन पति हैं, लेकिन वो खेती करते हैं। तो अगर आप भी खेती किसानी करना शुरू कर दो, अगर आपको नहीं आता तो कृष्ण जी के साथ साझे में खेती करो, उनके संग मिलकर के खेती करो, मैं बात कर लूंगी। भोलेनाथ हे कृपा धाम, तुम दीनानाथ अंतर्यामी, तुम दीनानाथ अंतर्यामी, उनके संग मिल खेती करिए, क्यों घर में हो खींचा तानी, क्यों घर में हो खींचा तानी। कहती हैं कि वो तो तीनों लोकों के मालिक हैं, राजा हैं, फिर भी किसानी करते हैं। वो त्रिभुवन पति राजा सबके, पर करते रहे किसानी जी, सीखे उनसे गर ये गुण भी हम, ना कमी हो दाना पानी की। अब चल पड़े भाई। वाहन के बिना चले शिव हैं माँ पार्वती जी, पीछे हैं माँ पार्वती जी, पीछे हैं बच्चे बीच में चले दोनों खूब खेलें और दौड़ते हैं, खूब खेलें और दौड़ते हैं। गणेश जी खाते बहुत हैं, दिन भर मोदक और लड्डू ही खा पेलते रहते हैं, तो उनकी बॉडी भी खूब हमारी जैसी खूब फूली फाली है। तो जब बॉडी फूली फाली होती है तो थोड़ा सा ज्यादा पैदल चल गए तो थक जाते हैं। गणेश जी भी थक गए। तो खा खा के मोदक बेडौल गणेश अब माता के ढिंग आते हैं। चलते चलते थक गया मातु अब कदम उठा नहीं पाते हैं। चलते चलते थक गया मातु अब कदम उठा नहीं पाते हैं। माता बोली सुनिए जीस को, गोदी में उठा लो हे स्वामी, भारी भरकम तो है ये प्रभु, पर नादान बड़ा प्यारा स्वामी। भारी भरकम तो है ये प्रभु, पर नादान बड़ा प्यारा स्वामी। गजमुख गोद में चढ़ गए हंसते बारंबार, पत्नी का आदेश जो शिव जी हैं लाचार, शिव जी हैं लाचार। शिव जी थे लाचार बेचारे, अब पैदल ही यात्रा करते हैं, पैदल ही यात्रा करते हैं। कंधे पर गजमुख लिए हुए आगे कुमार कुछ कहते हैं, आगे कुमार कुछ कहते हैं। अब कुमार क्या बोलते हैं अपनी मम्मी से, वो सुनिए। कुमार कहते हैं कि ये है मोटा गणेश मजे से है, पितु के ऊपर बैठा है माँ, क्या मेरा भी कोई अधिकार यहाँ, क्या कोई गोद मेरी है माँ, क्या मेरा भी कोई अधिकार यहाँ, क्या कोई गोद मेरी है माँ।
इतना सुनना था माँ द्रवित हुई, सुत को गोदी में उठा लिया, सुत को गोदी में उठा लिया, चूमे उनको वो बार बार मातृत्व तो सारा लुटा दिया, मातृत्व तो सारा लुटा दिया। अब दोहा आपका लेता हूँ, हे राम गणेश मीना भैया, अपने शब्दों को अच्छे से देखो, फिर सीन सोचना भी भैया। क्या सुंदर झांकी होगी वो शिव पार्वती जी चलते हैं, शिव पार्वती जी चलते हैं, दोनों के कंधों के ऊपर सुंदर दोनों सुत बैठे हैं, सुंदर दोनों सुत बैठे हैं। शिव जी माता के चार चरण जो धरती के ऊपर चलते हैं, दोनों कुमार ऊपर बैठे अध बीच पैर जो लटके हैं, दोनों कुमार ऊपर बैठे अध बीच पैर जो लटके हैं। तीन नयन शिव जी के हैं, दो नयन गणेश दो माता के हैं, पर कार्तिकेय के बारह नेत्र इसलिए नेत्र कुल उन्नीस हैं। चारों प्राणी जाई रहे, माँ बाप साथ दो बेटे हैं। कहें अवस्थी मत गिन न नाग, वो गहना है सिर्फ लपेटे। बहुत से लोग कहने लगते हैं भाई नाग की आंखें कहाँ चली गई, तो नाग यहाँ पे प्राणियों में नहीं गिना जा रहा है, नाग तो सिर्फ शिव जी का गहना है। यह तो जवाब दर्शक का है, आगे क्या होगी यहाँ लड़ाई है। साझे की खेती होगी कैसे, किस किस की सामत आई है। साझे की खेती होगी कैसे, किस किस की सामत आई है। अगला एपिसोड निराला होगा, सबको पसंद तो आएगा। मित्रों करना होगा इंतजार, पर सुन करके मजा भी आएगा।
तो उम्मीद करते हैं कि मित्र श्री राम गणेश मीना जी, आपके प्रश्न का समुचित उत्तर मिल गया होगा और आप सब लोग इस प्रसंग के सबसे मजेदार पार्ट के लिए थोड़ा इंतजार कीजिए, क्योंकि इंतजार के बाद जो फल होता है वो बड़ा मीठा होता है। अस्तु, जय श्री कृष्ण, जय जय भोलेनाथ।